छात्र छात्राओं, आज हम अपने बीए पार्ट सेकंड के पहले पेपर मध्यकालीन भारत के इतिहास में दिल्ली सल्तनत के पतन के कारणों की बात करेंगे। दिल्ली सल्तनत की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा की गई थी और उसके साथ ही दास वंश के साथ सल्तनत स्थापित हुई थी और लोदी वंश के शासनकाल में इब्राहिम लोदी के शासन के समय में सल्तनत का पतन हो गया। ऐबक से लेकर के इब्राहिम लोदी के बीच में दास वंश के इल्तुतमिश, बलबन, खिलजी वंश के <clears throat> Alauddin Khilji और तुगलक वंश के मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा दिल्ली सल्तनत को की शक्ति को, दिल्ली सल्तनत के साम्राज्य को चरम सीमा तक पहुँचाया गया। लेकिन लोदी वंश के आने के पश्चात और इब्राहिम लोदी के बाद तेज़ी से दिल्ली सल्तनत का पतन हुआ। तो इतना शक्तिशाली साम्राज्य जो ऐबक के समय में 1206 में शुरू हुआ और 1526 में पानीपत के तृतीय युद्ध के साथ समाप्त हो गया, यानी 300 वर्ष तक सल्तनत का शासन रहा, उस सल्तनत के पतन के क्या कारण रहे, आज हम उन कारणों पर चर्चा करेंगे। <clears throat> दिल्ली सल्तनत के पतन के लिए कई कारण जिम्मेदार माने जाते हैं, जिनमें सबसे पहला कारण है स्वेच्छाचारी तथा निरंकुश शासन। दिल्ली के सुल्तानों ने स्वेच्छाचारी व निरंकुश शासन की स्थापना की। सुल्तान के पास असीमित शक्तियाँ और अधिकार थे, उनके ही उनकी इच्छा को कानून माना जाता था और कानून को वो अपने हिसाब से लागू करवाते थे। बलबन, अलाउद्दीन जैसे शासकों ने तुर्क सरदारों की शक्ति को भी कुचल दिया था और उन्होंने अपनी शक्ति को चरमोत्कर्ष तक पहुंचाया। किंतु उसके बाद उनके जो उत्तराधिकारी थे उनके द्वारा जब केंद्रीय शक्ति को शक्तिशाली तरीके से संचालित नहीं किया किया गया, केंद्रीय शक्ति कमजोर होने लगी, तो सल्तनत का पतन होना स्वाभाविक था। दूसरा कारण है विशाल साम्राज्य। <clears throat> दिल्ली सल्तनत की शुरुआत उत्तर भारत से हुई थी। धीरे धीरे उत्तर भारत के लगभग सभी राज्य और दक्षिण भारत के कुछ दूरस्थ राज्य भी इसके अंदर शामिल हो गए। अलाउद्दीन के द्वारा दक्षिण भारत के बहुत बड़े इलाके को जीतकर <clears throat> सल्तनत के अंतर्गत मिला लिया गया था। आवागमन के पर्याप्त साधन न होने के कारण सल्तनत काल में सेना आदि का आवागमन नहीं हो पाता था और इन पर नियंत्रण रखना भी कठिन होता जा रहा था। तो धीरे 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 <clears throat> जैसे जैसे केंद्रीय शक्ति कमज़ोर होती चली गई, यह विशाल साम्राज्य होना दिल्ली सल्तनत के लिए दुविधा का कारण होता चला गया और नियंत्रण पर कमी होने के कारण सीमावर्ती इलाकों ने या दिल्ली से दूर के इलाकों ने अपने आप को स्वतंत्र करना प्रारंभ कर दिया। सल्तनत के पतन का अगला कारण है केंद्रीय शक्ति की दुर्बलता। फिरोज तुगलक तक केंद्रीय शक्ति अत्यंत मज़बूत थी। केंद्रीय शासक के द्वारा यानी सुल्तान के द्वारा विभिन्न प्रांत के सूबेदारों को अपने नियंत्रण में रखा गया था। किंतु फिरोज तुगलक की मृत्यु के बाद दूरस्थ प्रांतों के सूबेदारों ने अपने आप को स्वतंत्र शासक के रूप में स्थापित कर लिया था। जैसे जैसे केंद्रीय शक्ति कमज़ोर होती चली गई, प्रांतीय सूबेदारों की शक्ति बढ़ती चली गई और अंततोगत्वा सल्तनत का पतन हो गया। अगला कारण है प्रजा का असहयोग। सल्तनत काल में शासक मुसलमान थे, किंतु प्रजा हिंदू थी और सल्तनत कालीन शासकों ने शरीयत के नियमों से शासन चलाया और उन्होंने धार्मिक असहिष्णुता की नीति का अनुसरण करते हुए हिंदू प्रजा के ऊपर घोर अत्याचार किए, जिसके कारण इन शासकों को प्रजा का पूर्ण सहयोग प्राप्त नहीं हुआ। और इसीलिए समय समय पर सल्तनतकालीन शासकों को विद्रोहों का सामना करना पड़ा, जिससे सल्तनत की शक्ति को हानि पहुँच रही थी और धीरे धीरे सल्तनत की जड़ें कमज़ोर होती जा रही थी। सल्तनत के पतन का अगला महत्वपूर्ण कारण था उत्तराधिकार के नियमों का अभाव। सल्तनत क्योंकि इस्लामिक नियमों के हिसाब से चलती थी और इस्लाम में उत्तराधिकार का कोई निश्चित नियम नहीं है, जिसके कारण उत्तराधिकार को लेकर के अक्सर वंशों में युद्ध होता रहा। जो मज़बूत होता था, जो योग्य होता था, जो जीतता था, वही राजगद्दी पर बैठता था, जिसकी वजह से सल्तनत काल में राजनीतिक स्थिरता की कमी रही और इसी राजनीतिक स्थिरता की कमी ने सल्तनत की जड़ों को कमज़ोर कर दिया।
अगला कारण था सहिष्णुता की नीति का अभाव। सल्तनत कालीन कुछ शासक असहिष्णु थे, जिसके कारण उनकी प्रजा को कष्ट भोगना पड़ा। इन शासकों ने कट्टर इस्लामिक नीतियों का पालन करते हुए मुस्लिम प्रजा को ही सिर्फ़ प्रजा माना और उनके हित में ही अपने नियम बनाए और हिंदू प्रजा के साथ में उनका व्यवहार बहुत ख़राब रहा, उनके ऊपर अत्याचार होते रहे, जिसकी वजह से समाज में एक तरह से वर्ग संघर्ष प्रारंभ हुआ। तो सहिष्णुता के अभाव के कारण भी प्रजा का सहयोग नहीं रहा, जिसकी वजह से भी सल्तनत की नींव कमज़ोर हुई। अगला कारण था दरबार में एकता का अभाव। सल्तनत काल में क्योंकि अमीर सरदार, तुर्क अमीर और तुर्क सरदार या अफगान अमीर और अफगान सरदार, वे सब एक साथ भारत आए थे और जब उनमें से एक योग्य व्यक्ति सुल्तान बना तो उसकी वजह से इन अमीरों और सरदारों की को बहुत बुरा लगता था और ये अमीर और सरदार अपना प्रभाव बनाए रखने के लिए हमेशा सुल्तान के खिलाफ षड्यंत्र रचते रहते थे, जिसकी वजह से दरबार में सहयोग और एकता का अभाव था। केवल अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक ही वो शासक थे जिन्होंने राजनीति को धर्म से अलग रखा, अमीरों और उलेमाओं पर अपना नियंत्रण रखा। यह एक तरह से बहुत अच्छा कदम था, लेकिन सभी सुल्तानों ने इस नीति पर अमल नहीं किया, जिसकी वजह से दरबार में एकता का अभाव हुआ, दरबार में गुटबंदी बनी और उसकी वजह से युद्ध और षड्यंत्र होते रहे, जिससे सुल्तान की शक्ति कमज़ोर होने लगी। मोहम्मद बिन तुगलक की अव्यवहारिक योजनाओं की वजह से भी दिल्ली सल्तनत की जड़ें कमज़ोर हुई। मोहम्मद बिन तुगलक ने राजधानी को दिल्ली से देवगिरी ले जाने का, दोआबा में कर वृद्धि का, तांबे के सिक्के चलाने का और खुरासान व करजत पे आक्रमण करने की जो योजनाएँ बनाई, वो योजनाएँ ना तो सही रूप से संचालित हुई, बल्कि इन योजनाओं का को व्यावहारिक रूप देने के लिए जो प्रयास किए गए, उन प्रयासों से सल्तनत का राजकोष रिक्त हो गया। जैसे दिल्ली से राजधानी अचानक देवगिरी देवगिरी ले जाने का निर्णय किया गया, रातों रात एक तरह से दिल्ली को खाली कर दिया गया, लोगों को दिल्ली जब देवगिरी ज़बरदस्त ले जाए, ज़बरदस्ती ले जाया गया। जब देवगिरी पर राजधानी बनाए जाने का प्रयास असफल हो गया और वहाँ समस्याएँ आने लगी, तो वापस राजधानी परिवर्तित करके देवगिरी से दिल्ली लाई गई और आने और जाने का जो अनावश्यक खर्चा था वह राजकोष के ऊपर पड़ा।
इसी तरीके से तांबे के सिक्के चलाने के कारण उन पर क्योंकि सरकारी नियंत्रण नहीं था, लोगों ने नकली सिक्के बनवा लिए, जिसका प्रभाव राजकोष के ऊपर पड़ा। खुरासान के ऊपर जो अभियान किया गया, उसमें भी मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा बहुत सारा पैसा खर्च किया गया। इसके, इस तरीके से मोहम्मद बिन तुगलक ने जो भी नीतियाँ अपनाई, जो भी योजनाएँ बनाई, वो इतनी अव्यवहारिक थी, उनकी वजह से खाली राजकोष ही रिक्त नहीं हुआ, बल्कि प्रजा भी सल्तन, सुल्तान के विरोध में आ गई। देशी और विदेशी अमीर भी पृथक होने लगे, जिसकी वजह से सल्तनत के के पतन का मार्ग प्रशस्त हुआ। सल्तनत के पतन के लिए फिरोज तुगलक भी उत्तरदायी रहा है। फिरोज तुगलक ने जागीरदारी प्रथा, दास प्रथा और राजनीति में उलेमाओं की मध्यस्थता को प्रारंभ किया, जिससे सल्तनत के पतन की भूमिका तैयार हुई। फिरोज तुगलक को दासों का इतना शौक था कि उसके, उसने बड़ी संख्या में दास इकट्ठे किए, उनके लिए एक विभाग स्थापित किया गया और इस तरीके से इन दासों के रख रखाव के ऊपर ही बहुत ज़्यादा पैसा खर्च होने लगा। सुल्तान में जो विद्रोही सूबे थे, उन पर वो विद्रोह नहीं कर पाया। सुल्तान स्वयं क्योंकि कोमल हृदय का था, युद्ध करने करने की नीति उसकी नहीं थी, जिसके कारण वह विद्रोहों को कुचलने में असफल रहा और धीरे धीरे सल्तनत में सुल्तान पद की गरिमा कमज़ोर होती चली गई, जिसका परिणाम यह रहा कि धीरे धीरे सल्तनत पतन की ओर अग्रसर हो गई। फिरोज तुगलक के बाद उसका कोई भी उत्तराधिकारी इतना योग्य नहीं था कि वह एक शक्तिशाली साम्राज्य को संचालित कर सके। इसलिए सल्तनत के पतन का एक प्रमुख कारण रहा फिरोज तुगलक के अयोग्य उत्तराधिकारी, जो कि बहुत ही अयोग्य थे और विलासी थे। और इतने ज़्यादा विलासी और अयोग्य थे कि सरदारों और जागीरदारों के षड्यंत्रों के कारण वे सिर्फ कठपुतली बन के रह गए, जिसकी वजह से समस्त साम्राज्य में अव्यवस्था फैल गई, जिसका परिणाम यह निकला कि प्रांतीय शासक स्वतंत्र होने लगे और दिल्ली साम्राज्य छिन्न भिन्न होने लगा। करेला और नीम चढ़ा वाली बात यह रही कि एक तरफ से तो तुगलक के उत्तराधिकारी कमज़ोर होते जा रहे थे, केंद्रीय शक्ति कमज़ोर होती जा रही थी, उस पर तेरह सौ अट्ठानवे में समरकंद के शासक तैमूरलंग ने भारत पर आक्रमण कर दिया।
इस आक्रमण में के समय तुगलक वंश का अंतिम शासक नसीरुद्दीन महमूद बुरी तरह से पराजित हुआ और तैमूर ने दिल्ली पर अधिकार कर लिया और उसने दिल्ली को जी भर कर लूटा, जिसके कारण दिल्ली सल्तनत की जड़ें इतनी कमज़ोर हो गई कि सम्राट बाबर ने जब दिल्ली के शासक इब्राहिम लोदी पर आक्रमण किया तो वह शीघ्र ही पराजित हो गया और सल्तनत का समापन हो गया। अगला कारण है <clears throat> Lodi शासकों का दायित्व। लोदी वंश के समय में सल्तनत खंड खंड हो चुकी थी। बहलोल लोदी के समय में ही सल्तनत खंडित हो चुका था, साम्राज्य टुकड़ों टुकड़ों में बट गया था। जौनपुर, बयाना, ग्वालियर सभी अपने आप में स्वतंत्र शासकों के रूप में व्यवहार कर रहे थे। और बाबर ने जब अप्रैल 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी को बुरी तरह से परास्त किया और जब उसकी मृत्यु हो गई, उसके साथ ही दिल्ली सल्तनत का अंत हो गया और मुगल साम्राज्य की स्थापना हो गई। इस तरह से दिल्ली सल्तनत की एकता को खंडित करने में लोदी सुल्तानों का भी महत्वपूर्ण योगदान था, जिसकी वजह से दिल्ली सल्तनत का की पतन हुई, का पतन हुआ। अगला प्रमुख कारण माना जाता है मंगोल आक्रमण। बार बार मंगोलों के आक्रमण दिल्ली सल्तनत पर होते रहे थे, जिसकी वजह से भी दिल्ली सल्तनत कमज़ोर हुई। डॉक्टर आशीर्वाद लाल श्रीवास्तव का भी कहना है कि बार बार होने वाले मंगोल आक्रमणों ने भी, जिसका आरंभ 1240 में रजिया की मृत्यु के पश्चात हुआ था, दिल्ली के भाग्य और नीति पर गहरा प्रभाव डाला था। अगला महत्वपूर्ण कारण था स्थायी सेना का अभाव। दिल्ली सल्तनत के सिर्फ अलाउद्दीन खिलजी को छोड़ करके किसी भी शासक ने अपनी स्थायी सेना नहीं बनाई। संकट के समय में सुल्तान अमीरों और प्रांतीय शासकों की सेना से ही सहायता लेता था, जो कि सुल्तानों के प्रति वफादार नहीं थे, विश्वास पात्र नहीं थे। और समय पड़ने पर ये लोग सुल्तान के प्रति विश्वासघात करने से नहीं चूकते थे। इसलिए दिल्ली सल्तनत के लिए स्थायी सेना ना होना भी एक बहुत बड़ा कारण था। इस प्रकार से हम ये देखते हैं कि दिल्ली सल्तनत के पतन के लिए कोई एक कारण जिम्मेदार नहीं था, बल्कि सभी कारण जिम्मेदार थे और सुल्तानों उनके सरदारों, स्थानीय प्रशासकों, जमींदारों के बीच संघर्ष, प्रांतीय और भौगोलिक समस्याओं ने सल्तनत की नींव को कमज़ोर किया। सुल्तानों ने इन समस्याओं को हल करने का तो प्रयास किया, लेकिन इन्हें समूल दूर करने का कोई प्रयास नहीं किया और ना ही उन्होंने कोई ऐसी सामाजिक व प्रशासनिक संरचना की जिसमें किसी प्रकार का मौलिक परिवर्तन हमें दिखाई देता हो। तो जब तक शक्तिशाली सुल्तान सत्ता में होता था तो सल्तनत मज़बूत रहती थी, लेकिन जैसे ही सुल्तान कमज़ोर आता था, सारी समस्याएँ पुनः सल्तनत के सामने खड़ी हो जाती थी। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि फिरोज़ तुगलक के शासनकाल के समय तक तो सल्तनत शक्तिशाली बना रहा, लेकिन उसके बाद शक्तिशाली शासकों के अभाव में सल्तनत धीरे धीरे पतन की ओर अग्रसर हुई और इब्राहिम लोदी के समय में 1526 में हुए पानीपत के युद्ध के पश्चात सल्तनत का सूर्य हमेशा के लिए अस्त हो गया।